शंबू रेलवे स्टेशन पर किसान मजदूर मोर्चा ने रेलवे ट्रैक को जाम कर दिया है और यहां पर बड़ी संख्या में जो किसान मजदूर मोर्चा से जुड़े किसान है वो पहुँच गए हैं किन मुद्दों को लेकर आपने रेलवे ट्रैक जाम किया पहले शंबू बॉर्डर पर सड़क पर तो आप पहले ही धरना लगा कर बैठे हुए हैं पछले दिनी हमारे तीन नौजवान हर्याने के पंजाब की हदूद में जाके पर्छाब Колे रिचाश्य ने इसको कृफ़तार किया अंटैरोगिशन की बाद में इसको जीन में डाल दिया बेकसूर नौजवान थे हम उसी दिन से पंजाब सरकार, हयाना सरकार, केंदर सरकार से बोड़ रहे हैं, अल्टीमिन दे रहे हैं हमारे नौजवानों को छोड़ दो, बेकसूर है और उसका जो सारा कुछ है निकला भी उसने जो कुछ प्रसेस किया है, जो कुछ उसे तैकिका बेकसूर निकले हैं, जान बूज के जेलों में डाल रखा है, और लगातार बीस दिन से लेकर के हम बोल रहे हैं, कसानों को छोड़ दो, कसानों को छोड़ दो, पहले हम नौदी की काल दी और बोलते हैं, तुम रुक जाओ, हम दस को छोड़ देंगे, फिर दस की काल दी, बोलते हैं सोड़ां तक रोग जो हम छोड़ देंगे सोड़ां की कालब हम डीक के आई सत्रा को बारां बज़ के तीस मिन्ट पे हम रेलवे ट्रेक शंबू पे पहुंचे हैं इस ट्रेक में उतना समा बैठेंगे जितना समा हमारे नौजवान कसानों को रहा नी किया जाता और खनावरी बॉर्डर शंबू बॉर्डर में जो प्रमांद हैं बिजली के पानी के मच्छर मारने वाड़ी दुआई के नहीं किये जाते हम यहां बैठेंगे यह अनिश्चित काली धरना रहेगा जब तक नोजवानों को छोड़ा नी जाएगा बैठे रहेंगे बेलकुल ब हमारे आगू बैठेंगे मीटिंग करेंगे जो सहमती बनेंगे वो आपको बताया जाएगा तो फिलाल शंबू पर पहले ही सडक मार को दिल्ली जलंदर दिल्ली जम्मू नैस्टल आईवे को जाम करके किसान बैठे थे और अब रेलवे ट्रैक पर भी किसान बैठ गए आप इसके ओपर शताबदी वंदे भारत जैसी ट्रेंस भी चलती है लेकिन फिलाल ये रेलवे ट्रैक पूरी तरह से जाम कर दिया गया है और किसान यहां पर लगातर बैठ कर धरना लगा रहे हैं उनका कहना है कि किसान अंदूलन जो टू था किसान अंदूलन टू पॉइंट उसमें जो उनके नोजवान किसान निताओं को गिरफतार किया है हर्याना पुलिस ने उनको जलसे लिए किया जाए नहीं तो ये धरना अनिश्चित कालिन के लिए जारी रहेगा शंबू बॉटर से कैमरामेन वेद के साथ मोहित मलोतरा टीवी नाइन भारत वर्ष